दोस्तों, भारत द्वारा TEJAS एयरक्राफ्टों को एक्सपोर्ट करने के लिए कई सारे देशों को ऑफर किया गया है, इसके बारे में तो आप लोग पहले भी सुने होंगे। पर क्या आप लोगों को पता है कि भारत के TEJAS एयरक्राफ्टों को लेके मिडिल ईस्ट के अंदर भी चर्चा होना शुरू हो चुका है। हाल ही में मिडिल ईस्ट के एक news agency Arabian aerospace online news service नामक वेबसाइट में India के तरफ से Royal Australian Air Force के ट्रेनर एयरक्राफ्टों की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए ऑफर किया गया TEJAS एयरक्राफ्टों को लेकर एक विस्तृत चर्चा हुआ है। और दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि क्यों मिडिल ईस्ट के अंदर भारत के TEJAS एयरक्राफ्टों को लेकर अचानक से चर्चा शुरू हुआ है और Gulf के देशों का Royal Australian Air Force के टेंडर के फेवर पे इंडियन Hindustan Aeronautics Limited के TEJAS एयरक्राफ्टों को लेके क्या सोच विचार है। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। दोस्तों, राइटर के मुताबिक India के state-owned Hindustan Aeronautics Limited के तरफ से Royal Australian Air Force के टेंडर के लिए ऑफर किया गया Light Combat Aircraft मतलब LCA TEJAS के lead in trainer fighter aircraft को लेके काफी अधिक होप है। असल में दोस्तों, Royal Australian Air Force के तरफ से पिछले साल के जून महीने मतलब जून 2020 में एक टेंडर को फ्लोट किया गया था और इस टेंडर के तहत Royal Australian Air Force को एक advanced jet trainer aircraft का आवश्यकता है ताकि वो अपने पुराने हो चुके BAE system Hawk 127 lead in fighter trainer एयरक्राफ्टों को रिप्लेस कर सके। रिपोर्टों में Hindustan Aeronautics Limited के एक ऑफिसर के बयान का हवाला देते हुए बताया गया है कि हमारे तरफ से मतलब Hindustan Aeronautics Limited के तरफ से ऑस्ट्रेलिया के डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस के द्वारा जारी किया गया रिक्वेस्ट फॉर इंफॉर्मेशन को रिस्पॉन्ड किया गया है। इवन यहाँ पे यह भी बताया गया है कि Air 6002 Phase 1 के requirement के तहत ही ये रिस्पॉन्ड गया है और ये इशू जारी हुआ था जून 1 2020 के दिन, जहां पे India के तरफ से TEJAS aircraft के lead in fighter trainer configuration का ऑफर किया गया है। इवन दोस्तों, ये भी जानकारी दिया गया है कि Royal Australian Air Force के तरफ से अब तक Air 6002 Phase 1 के अंतर्गत जो future lead in fighter aircraft का आवश्यकताएं है उसे पूरी तरीके से परिभाषित नहीं किया है। पर दोस्तों, रिक्वेस्ट फॉर इंफॉर्मेशन के मुताबिक जो सबसे क्रिटिकल requirement है वो है एयरक्राफ्ट के performance और एयरक्राफ्ट के मिशन सिस्टम, जो कि पायलट ट्रेनिंग और fast jet convention के बीच का एक ब्रिज रूपी होना चाहिए। इवन इसके अलावा ये भी जानकारी दिया गया है कि ये जो future lead in fighter trainer aircraft है इसे लेके Royal Australian Air Force का एक्सपेक्टेशन ये है कि ये aircraft fast jet के एयर क्रू के ट्रेनिंग के लिए और साथ ही साथ जॉइंट फोर्स ट्रेनिंग के लिए सपोर्टिंग रोल में इस्तेमाल हो सके। साथ में ये एयरक्राफ्ट एडेप्टेबल, अफोर्डेबल और सेफ होना भी आवश्यक है। इवन इन एयरक्राफ्टों को 2050 के टाइम फ्रेम तक भी इस्तेमाल होने लायक होना चाहिए। फिलहाल दोस्तों, जो रिक्वेस्ट फॉर इंफॉर्मेशन जारी किया गया है उसे Hindustan Aeronautics Limited के TEJAS एयरक्राफ्टों के द्वारा संपूर्ण रूप से फुलफिल किया जा सकता है और इस वजह से Hindustan Aeronautics Limited इन एयरक्राफ्टों को लेकर काफी अधिक पॉजिटिव भी है। दोस्तों, अगर TEJAS एयरक्राफ्टों के इतिहास को देखा जाए तो हाल ही में ही करीब करीब सात बिलियन डॉलर के 83 TEJAS एयरक्राफ्टों को मैन्युफैक्चर करने के लिए Hindustan Aeronautics Limited को इंडियन एयरफोर्स की तरफ से contract मिला है, जबकि इंडिजीनियस इन एयरक्राफ्टों के द्वारा फाइटर और ट्रेनर के आवश्यकताओं को भी पूरा किया जा सकता है और इस वजह से इन एयरक्राफ्टों को लेकर Hindustan Aeronautics Limited export market में एक लीड इन Fighter Trainer के तहत भी आगे बढ़ना चाहता है। पर दोस्तों, अगर इन एयरक्राफ्टों को लेके Hindustan Aeronautics Limited export market में उतरता है तो एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन रेट एक बड़े मुश्किल का कारण भी बन सकता है। फ़िलहाल रिपोर्टों के मुताबिक हर साल ऐसे आठ एयरक्राफ्टों को भारत में निर्माण किया जा रहा है और एक्सपोर्ट ऑर्डर मिलने के बाद ये निर्माण गति पर्याप्त नहीं होगा और इस वजह से अब Hindustan Aeronautics Limited की तरफ़ से ये भी बताया जा रहा है कि इस गति को सालाना आठ एयरक्राफ्ट से बढ़ा के सालाना सोलह एयरक्राफ्ट तक किया जाएगा और इसके लिए बैंगलोर में एक नया state of the art facility का भी निर्माण किया जा रहा है। Hindustan Aeronautics Limited के चेयरमैन डॉक्टर आर माधवन की तरफ़ से भी हाल ही में बताया गया था कि फॉरेन कंट्रियों की तरफ़ से TEJAS एयरक्राफ्टों को लेके इंटरेस्ट दिखाया जा रहा है और जल्द ही हमें यह भी भरोसा है कि ऐसा एक contract भी मिल जाएगा। Royal Australian Air Force के अलावा Hindustan Aeronautics Limited की तरफ़ से निर्माण किया हुआ इन TEJAS एयरक्राफ्टों को रॉयल मलेशियन एयरफोर्स को भी ऑफ़र किया गया है। असल में रॉयल मलेशियन एयरफोर्स की तरफ़ से हाल ही में ही एक ग्लोबल रिक्वेस्ट जारी किया गया था ताकि एक low cost light fighter aircraft को खरीदा जाए। इवन दोस्तों, रिपोर्टों में यह भी बताया गया है कि पिछले साल के जुलाई महीने में मतलब जुलाई 2020 में Hindustan Aeronautics Limited की तरफ़ से यूएस नेवी मतलब अमेरिकी नेवी को TEJAS Aircraft के naval twin seated trainer version का भी ऑफ़र किया गया है। Hindustan Aeronautics Limited के चेयरमैन के द्वारा यह भी जानकारी दिया गया है कि TEJAS मार्क टू जो कि इसके नेक्स्ट जनरेशन के एक एयरक्राफ्ट है, उसके प्रोटोटाइप फ़िलहाल निर्माण किया जा रहा है और इस निर्माण का काम defence research and development organisation का हिस्सा एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एजेंसी की तरफ़ से किया जा रहा है। उन्होंने अपने बयान में यह भी बताया कि इसके पहला प्रोटोटाइप संभावित नेक्स्ट ईयर के एंड तक तैयार हो जाए और इसके बाद इसे कम से कम एक साल तक ग्राउंड टेस्ट किया जाएगा, जबकि इसके बाद इसके फ़्लाइट टेस्ट होगा और संभावित ये सभी टेस्ट 2026 से 2027 के अंदर संपूर्ण हो जाए। कुल मिला के Hindustan Aeronautics Limited बड़े प्लान्स के तहत आगे बढ़ रहा है, जिनमें TEJAS एयरक्राफ्टों के इंडियन एयरफोर्स में शामिल करने के बाद ग्लोबल मार्केट में भी उतारने का तैयारी किया गया है और TEJAS मार्क टू को भी तैयार करने के साथ साथ संभावित इन एयरक्राफ्टों को भी इंडियन एयरफोर्स के अलावा ग्लोबल मार्केट के लिए तैयार किया जाए। तो दोस्तों, यह था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।